छात्रों, राम लक्ष्मण परशुराम संवाद, इस पाठ का आखिरी खंड चौपाई का लेके हम उपस्थित हुए हैं। पहले पाँच खंड आप पढ़ चुके हैं, छठा खंड है ये। तो आइए पढ़ते हैं और अर्थ जानने का इसका प्रयास करते हैं। तो जब आपने पढ़ा था पिछले दोहे में कि विश्वामित्र जी मन ही मन हँसते हुए सोच रहे हैं कि खेद है मुनिवर, अब भी राम और लक्ष्मण की वास्तविकता को समझ नहीं पाए। उसके बाद क्या होता है? उसके बाद जी लक्ष्मण उसके बाद लक्ष्मण जी बोल पड़ते हैं। क्या कहते हैं? कि कहे लखन मुनिशील तुम्हारा, को नहीं जान विदित संसारा। लक्ष्मण जी कहते हैं कि हे मुनिवर, कहे लखन, यानी लक्ष्मण जी कहते हैं, मुनि शील तुम्हारा, हे मुनिवर, शील यानी विनम्रता, आपकी विनम्रता के बारे में को नहीं जान विदित संसारा। इस संसार में ऐसा कौन है जिसे पता नहीं है कि आप कितने विनम्र हैं? यानी कटाक्ष है एक तरह का। फिर आगे क्या कहते हैं कि माता पिता ही उरिन भैनी के, गुरु ऋण रहा सोच बड़ु जी के। माता और पिता के ऋण से तो आप पहले ही मुक्त हो चुके हैं। यह भी एक कटाक्ष है, एक कहानी है इसके पीछे। क्या कहानी थी कि एक बार इनके पिताजी इनकी माताजी से नाराज़ हो जाते हैं और आदेश देते हैं इन्हें कि माता का सर धड़ से अलग कर दो। तो ये बिना कुछ सोचे अपने फरसे से माता का सर काट देते हैं और पिताजी इस बात से बड़े प्रसन्न हो जाते हैं कि बालक ने मेरी आज्ञा का पालन किया, अपनी माता को मार डाला। तो फिर वो कहते हैं कि वर मांगो, क्या मांगते हो? तो परशुराम जी फिर कहते हैं कि हे पिताजी, मेरी माता को जीवित कर दीजिए। तो इस प्रकार ये घटना थी। तो उसी के पे कटाक्ष कर रहे हैं लक्ष्मण जी कि माता और पिता के ऋण से तो आप पहले ही अच्छी तरह उऋण हो चुके हैं और गुरु ऋण रहा सोच बड़ जी के, अब गुरु का ऋण बाकी है, इसी की चिंता आपको मन में लगी हुई है। कि सो जनु हम रही माथे काढ़ा, दिन चली गए ब्याज बड़ी बाढ़ा। सो जनु हम रही माथे काढ़ा। तो ऐसा लगता है कि वो अभी हमारे माध्यम से ही चुकता होगा, हमारे ही माथे पे, हमारे ही सिर पे उसको भी चुकता करना लिखा है। या नहीं, कहने का मतलब ये है कि वो भी हमारे माध्यम से ही ऋण चुकता होगा। तो दिन चली गए ब्याज बड़े बढ़ा, और काफ़ी दिन हो गए उस ऋण को, इसलिए उसका ब्याज भी बड़ा बढ़ गया होगा। तो क्या कीजिए मुनिवर, सुनिए कि अब आनिया व्यवहरिया बोली, तुरत देव मैं थैली खोली। तो अब किसी आनी है, बुला लाइए किसको, व्यवहारिया, हिसाब किताब करने वाले को। तो जल्दी से किसी हिसाब किताब करने वाले को बुला लाइए, और जब वो आ जाएगा हिसाब किताब कर देगा तो मैं क्या करूँगा, तुरंत देव मैं थैली खोली, मैं अपने थैले को खोल करके तुरंत उसका ऋण चुकता कर दूंगा। <laughs> ये कटाक्ष कर रहे हैं लक्ष्मण जी। तो सुनि कटु बचन कुठार सुधारा, हाय हाय सब सभा पुकारा। सुनि कटु वचन कुठार सुधारा, लक्ष्मण के कड़वे वचनों को सुन करके कुठार सुधारा, परशुराम ने कुल्हाड़ा हाथ में सुधारा यानी ठीक से धारण कर लिया, मारने को उद्यत हो गए। तो क्या हुआ, हाय हाय सब सभा पुकारा। सभा में उपस्थित सब लोग हाय हाय करने लगे, यानी सबको लगा कि अब तो ये बालक चला गया, अब तो यह मरा। लेकिन लक्ष्मण जी नहीं डरते हैं। क्या कहते हैं कि भृगुवर परशु देखावहु मोही, विप्र विचारी बचौ नृप द्रोही। हे भृगुवर, हे परशुराम जी, आप मुझे फरसा दिखाते हैं, तो सुनिए, विप्र विचारी बचो नृपद्रोही। नृपद्रोही यानी राजाओं के शत्रु। हे राजाओं के शत्रु, मैं आपको ब्राह्मण समझ के छोड़ रहा हूँ, इसलिए आप अब तक बचे हुए हैं। लगता है कि मिले न कबहु सुभट रन गाढ़े, द्विज देवता घर ही के बाढ़े। लगता है कि रणभूमि में आपका योद्धाओं से पाला नहीं पड़ा है। मिले न कबहु सुभट रन गाढ़े। सुभट यानी वीर योद्धा, रन यानी युद्ध में। तो कहा कि ऐसा लगता है कि युद्ध में आपका पाला वीर योद्धाओं से नहीं पड़ा है। और सुनिए, द्विज देवता घर ही के बाड़े, जो ब्राह्मण देवता लोग होते हैं वह घर ही में पूजनीय होते हैं। कहने का मतलब कि युद्ध भूमि में नहीं, युद्ध भूमि में अगर लड़ने आएंगे तो आप तो शत्रु हो जाएंगे और शत्रुओं का हम नाश कर देते हैं। तो जब इतना कहा कि द्विज देवता घर ही के बाढ़े, कि ब्राह्मण लोग केवल घर ही में पूजनीय होते हैं, तो वहाँ जितने उपस्थित लोग थे सब लोगों ने एक मत से कहा कि लक्ष्मण की यह बात अनुचित है। क्या कहते हैं कि अनुचित कही सब लोग पुकारे, रघुपति सय नहीं लखनु निवारे। अनुचित कही सब लोग पुकारे। वहाँ जित-, उपस्थित जितने लोग थे उन्होंने एक मत से कहा कि लक्ष्मण का यह कथन सर्वथा अनुचित है, हर प्रकार से अनुचित है, उचित नहीं है। और जब इतना सब लोग अनुचित कहने लगे इस बात को, तो रघुपति यानी भगवान श्री रामचंद्र जी ने शयन ही यानी भौहों के इशारे से, आंखों के इशारे से लखन निवारे, लक्ष्मण जी को रोक लिया, मना कर दिया कि रहने दो, मत बोलो।
तो छात्रों, ये रहा चौपाई का अर्थ, और आइए आखिरी दोहे का अर्थ जानते हैं, समझते हैं, तो पढ़ते हैं इसे, इसका अर्थ जानने के लिए। कि लखन उतर आहुति सरिस, भृगुवर को कृशानु, बढ़त देखी जल संवचन, बोले रघुकुल भानु। कहते हैं गोस्वामी तुलसीदास लिखते हैं कि लखन उतर आहुति सरिस, भृगुवर कोप कृशानु। कृशानु का मतलब होता है अग्नि, आग, और आहुति कहते हैं जब हम यज्ञ करते हैं तो जो हवि अग्नि में डालते हैं उसी को आहुति कहते हैं। तो देखिएगा, इसका अर्थ समझने का प्रयत्न कीजिएगा कि लखन उतर आहुति सरिस भृगुवर कोप कृशानु। तो दूसरे पैरे का अर्थ पहले समझते हैं, पहले पैरे का अर्थ बाद में समझेंगे। तो दूसरा पैरा क्या है? भृगुवर कोप कृशानु। भृगुवर कोप, भृगुवर कहते हैं परशुराम जी को, और कोप यानी क्रोध। तो कहा कि परशुराम के क्रोध रूपी कृशानु यानी अग्नि में लक्ष्मण के उत्तर आहुति के समान थे, सरिस यानी समान। परशुराम के क्रोध रूपी अग्नि में लक्ष्मण के उत्तर आहुति के समान थे। कहने का मतलब यह है कि जब परशुराम जी कुछ कहते थे और लक्ष्मण उसका उत्तर देते थे तो परशुराम का क्रोध और बढ़ता जाता था। तो आग बुझाने के लिए क्या किया जाता है? पानी डाला जाता है। तो बढ़त देखी जल संवचन, यानी बढ़त देखी, यानी परशुराम के क्रोध को बढ़ता हुआ देख करके जल संवचन, जल के समान ठंडे यानी शीतल वाणी में बोले रघुकुल भानु। रघुकुल के भानु यानी रघुकुल के सूर्य कौन? श्री रामचंद्र जी बोले। तो देखिए कितना बढ़िया ये दोहा था कि परशुराम के क्रोध रूपी अग्नि में लक्ष्मण के उत्तर आहुति के समान थे, और उसको बुझाने के लिए क्रोध रूपी अग्नि को क्या किया? राम जी ने जल के समान शीतल वाणी में कहा। क्या कहा? आपके कोर्स में नहीं है। धन्यवाद।